हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev GK tricks में। तो दोस्तों, हम यहाँ पर डेली शाम को देख सकते हैं कि आपके छह बजे यहाँ पर आपके यूपी gk आपकी कवर कराई जा रही है है ना? तो आपको डेली शाम को छह बजे यूपी gk आपको पढ़ना है। नोटिफिकेशन आए या ना आए, लेकिन आपको टाइम से बिल्कुल आना है छह बजे, ठीक है ना? हमने तीन चैप्टर के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने कवर करा दिया है। ये आपका देख सकते हैं चौथा आपका चैप्टर है जो कि हम लोग पढ़ने वाले हैं, कला एवं संस्कृति। यहाँ पर इसमें आपको कई प्रकार के क्वेश्चन मिलते हैं, चाहे आपके मेले हो, महोत्सव हो, है ना, जो भी आपका कल्चर है वो आपको इस चैप्टर में देखने को मिलेगा। तो आपको डेली क्लास लेना है, डेली अपनी बेहतर रिवीजन करना है। इसके पहले भी हमने यहाँ पर कई सीरीज आपकी कंप्लीट किया है UPGK की, तो आप उनको भी दे सकते हैं और जो ये क्लासें आपको दी जा रहे हैं उनको भी आप लोग डेली देखेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग, नमस्कार सभी को, जय हिंद सभी को, गुड इवनिंग सभी को, नमस्ते। तो आज के इस सेशन में हम लोग जो सॉल्व कर रहे हैं वो कला और संस्कृति पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और आपसे यहाँ पर दिया गया है कि उत्तर प्रदेश के किस जनपद में सर्वाधिक मेले लगते हैं। चलिए बताइएगा। हमने स्पेशल टॉपिक थ्योरी वाला आपको पढ़ाया था, जिसमें पढ़ाया था कि मेले और महोत्सव, है ना, थ्योरी में भी हमने पढ़ा दिया है, तो उसको भी आप लोग दे सकते हैं। तो सबसे ज्यादा जो मेले लगते हैं वो आपके मथुरा में लगते हैं। कहाँ लगते हैं? सबसे ज्यादा मेले लगते हैं मथुरा में, लगभग छियासी मेले लगते हैं। कितने? छियासी मेला लगते हैं। इसके बाद देखा जाए तो आपके कानपुर में लगते हैं, लगभग आपके देखा जाए तो कानपुर में 79 मेले लगते हैं। इसके बाद और भी आप आएंगे तो हमीरपुर में, हमीरपुर में भी आपके लगभग 79 मेले लगते हैं। झांसी की अगर बात करते हैं तो 78 मेले लगते हैं। अगर हम आगरा की बात करें तो आगरा में लगभग 72 मेले लगते हैं। तो आपके दिमाग में आया होगा कि लगभग लगभग कितने लगते हैं, तो उत्तर प्रदेश में हर साल लगभग साढ़े बाईस सौ मेले लगते हैं। तो सबसे कम कहाँ लगते हैं? तो सबसे कम मेले जो लगते हैं वो आपकी पीलीभीत में। कहाँ पर है? तो आपकी पीलीभीत में, जो आपका पीलीभीत है वहां पर सबसे कम मेले लगते हैं, एक या दो मेले आपके लगते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, दूसरा है कि खिचड़ी मेले का आयोजन कहाँ होता है। चलिए बताइएगा कि खिचड़ी मेले का जो आयोजन है ये आपके कहाँ होता है। दोस्तों खिचड़ी मेला आपका होता है कहां पर? तो आपके गोरखपुर में होता है। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर बी नंबर है, राइट हो जाएगा, गोरखपुर इसका आंसर है, राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है नाइन नंबर में, त्रिवेणी महोत्सव का आयोजन कहाँ होता है? त्रिवेणी महोत्सव का जो आयोजन है ये कहाँ होता है?
चलिए यहाँ पर जवाब देना है, आपका जो आंसर बनेगा इनमें से क्या हो जाएगा, फटाफट जवाब दीजिए भाई। यहाँ पर देख सकते हैं कि भैया जो आपका त्रिवेणी महोत्सव है, इसका जो आयोजन है ये आपके होता कहाँ है, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा आगरा में। कहाँ होता है? आपके आगरा में होता है। वहीं पर अगला क्वेश्चन दिया है कि भैया गंगा महोत्सव का जो आयोजन होता है ये कहाँ होता है। चलिए यहाँ पर बताना है, क्वेश्चन नंबर आपका दस दिया गया है और आपसे कह रहा है कि सर गंगा महोत्सव जो आपका है, गंगा महोत्सव, इसका आयोजन कहाँ पर होता है। तो दस नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपका जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो दस का ऑप्शन बी हो जाएगा, आपके वाराणसी में होता है। कहाँ पर होता है? वाराणसी होता है। आपका जो दिया गया है गंगा महोत्सव ये कहाँ होता है, तो आप कहेंगे सर वाराणसी में होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है सैयद सलार का जो मेला है ये कहाँ लगता है। चलिए बताइए भाई, यहाँ पर जो दिया गया है सैयद सलार मेला जो लगता है वो आपके कहाँ लगता है, थ्री का ऑप्शन दीजिएगा। तो आप कहेंगे सर थ्री का ऑप्शन बनेगा सैयद सलार मेला। चलिए बताइए भाई, सैयद सलार मेला कहाँ लगता है। चलिए बहराइच बिल्कुल सही है, बहराइच बिल्कुल सही जवाब आ गया है, ऑप्शन ए हो जाएगा। याद रखिए सैयद सलार मसूद गाजी, किसकी? मसूद गाजी की दरगाह है, वहां पर लगने वाला ये मेला है जो बहराइच में लगता है, ऑप्शन आपका ए बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है और आपसे कह रहा है कि कुंभ मेले को यूनेस्को के अमूर्त धरोहर सूची में कब शामिल किया गया था। दोस्तों याद रखिएगा इसको 2017 में शामिल किया गया था। कब? अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में, याद रखिए दिसंबर 2017 में इसको शामिल किया गया था। इसका जो आंसर है वो आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 11 नंबर में और कह रहा है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ये आपसे कह रहा है। तो दोस्तों आपको बताना है यहाँ पर सही ऑप्शन क्या हो सकता है। तो देखो मेला दिया है और स्थान दिया गया है। आप कहेंगे सर बटेश्वर मेला कहाँ लगता है, तो बटेश्वर मेला आगरा में लगता है, यहाँ पर थ्री हो जाएगा। देवा शरीफ का जो मेला लगता है ये आपके बाराबंकी में लगता है, आपका वन हो जाएगा। हरिदास जयंती का मेला लगता है वृंदावन में, फोर हो जाएगा। नौचंदी महोत्सव जो लगता है वो कहाँ लगता है, तो आपका बचा हुआ जो आपका है कौन है, मेरठ हो जाएगा। तो आप कहेंगे सर ऑप्शन आपका डी नंबर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है उत्तर प्रदेश, है ना, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि उत्तर प्रदेश राज्य में गढ़ मेला प्रतिवर्ष कहाँ पर आयोजित किया जाता है। बताना है कि जो गढ़ मेला है प्रतिवर्ष आयोजित होता है ये कहाँ पर आयोजित होता है। यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर है आपका गढ़ मुक्तेश्वर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन आपका दिया गया है यहाँ पर आपका सिक्स नंबर है और आपसे कह रहा है क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में होली का पर्व किस महीने में मनाया जाता है। अब आप बताइए भैया होली जो आपकी मनाई जाती है उत्तर प्रदेश में वो कब मनाई जाती है। चलिए होली कब मनाते हैं, यहाँ पर होली आपके फागुन माह में है ना, फाल्गुन बोलेंगे, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा फाल्गुन, ठीक है। अगला है क्वेश्चन आपका सेवन है कि कंपिल उत्सव उत्तर प्रदेश में किस ज़िले में मनाया जाता है? बताइएगा जो काम्पिल उत्सव है उत्तर प्रदेश में किस ज़िले में मनाया जाता है? तो काम्पिल उत्सव है आपके फर्रुखाबाद, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका आठ नंबर में कि लखनऊ महोत्सव का जो आयोजन है ये आपका होता है। लखनऊ महोत्सव का जो आयोजन है ये आपके कहाँ पर होता है? क्वेश्चन नंबर आपका आठ है और आठ की अगर बात करते हैं तो आपके लखनऊ महोत्सव लखनऊ में होता है, ऑप्शन नंबर आपका बनेगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बारह है कि सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। मेला दिया गया और स्थान दिया गया है। अब आप बताइएगा आपका आंसर इनमें से ही क्या किया जाए। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आपका आंसर यहाँ पर सही क्या हो जाएगा। चलिए देखिए यहाँ पर दिया है गोविंद साहब मेला आपका क्या हो जाएगा, अंबेडकर नगर हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। कैलाश मेला कहाँ लगता है आगरा में, तो आपका फोर हो जाएगा। सैयद सलार मेला कहाँ लगता है, तो आप कहेंगे सर सैयद सलार मेला बहराइच वन हो जाएगा। शाकुंभरी देवी शासी शाकुंभरी सहारनपुर आपका दो हो जाएगा। देखिए क्या ऑप्शन आपका बी नंबर मैच कर गया है। जी हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे कह रहा है सर सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड के साथ यहाँ पर आपको सुमेलित करना है। आपसे कह रहा है यहाँ पर पशु मेला है ना, क्या दिया गया है कि भैया पशु मेला आपके बटेश्वर आगरा में, तो ये इसका देखिए थ्री हो जाएगा। ध्रुपद मेला जो लगता है वो आपकी वाराणसी में, यहाँ पर आपका फोर हो जाएगा, यहाँ पर आपका फोर हो गया है। गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है, तो आपके अंबेडकर नगर में दो हो जाएगा। माघ मेला कहाँ लगता है, तो आपके प्रयागराज में आप कहेंगे सर वन हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर क्या हो गया है, ए नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है सत्रह में कि प्रसिद्ध सितार वादक इनायत खान किस घराने से संबंधित है। बताना है कि प्रसिद्ध सितार वादक इनायत खान किस घराने के थे। याद रखिए ये इटावा घराने से थे। कहां से थे? इटावा घराना। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर जो आंसर है आपका जवाब बी नंबर है राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा इन ऑप्शन में जो ऑप्शन है ऑप्शन के अनुसार सही करना है। अगला है उत्तर प्रदेश का जो लोक लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य है आपका कौन है? देखो शास्त्रीय नृत्य पूछा है और शास्त्रीय नृत्य पूछा है तो ऑप्शन क्या लगा देंगे, कथक लगा देंगे, कथक हो जाएगा। ठीक है, कथकली तो ये केरल का है भाई, कथकली आपका है केरल का है। भांगड़ा तो आप लोग जानते हैं, कुचिपुड़ी आपके आंध्र प्रदेश का है। अगला क्वेश्चन उन्नीस, प्रसिद्ध चरकुला नृत्य संबंधित है। ये बताना है जो चरकुला नृत्य है इसका संबंध कहाँ से है, तो आपकी ब्रजभूमि से है, ऑप्शन सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भैया जो लठमार होली है, लठमार होली के लिए निम्न में से कौन से स्थान प्रसिद्ध है? बताइएगा बीस नंबर में लठमार होली है, ये जो प्रसिद्ध है वो आपका बरसाना है, ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आपका चौदह है और कह रहा है कि सूफी संत की वार्षिक उर्स पर देवा अर्थात बाराबंकी में मेला लगता है। तो बाराबंकी में जो मेला लगता है वो आप याद रखिए वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, ऑप्शन आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आपके इक्कीस है कि उत्तर प्रदेश के चरकुला नृत्य में महिला अपने सिर पर क्या रख कर नृत्य करती है? यहाँ पर देखिए इक्कीस नंबर में तो भैया देखा जाए तो जो महिला होती है वो 108 तेल के दीपक है ना रख कर नृत्य करती है, ऑप्शन सी बनेगा। आएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में और आपके सामने दिया गया है, कह रहा है सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमेलित करना है। पंद्रह नंबर में आपसे कह रहा है कि सर मेला और जनपद दिया गया है, मेला और जनपद है। आपसे कह रहा है देवी पाटन मेला बलरामपुर में लगता है, काम्पिल मेला आपको बताया था फर्रुखाबाद में लगता है, बटेश्वर मेला आपके आगरा में लगता है, दादरी मेला आपके बलिया में लगता है। देखिए कोई ऑप्शन मैच कर गया क्या? सी नंबर, यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है जो कि एक थ्योरी के रूप में है, लेकिन आपको अभी भी पढ़ाया गया क्वेश्चन है कि पंक्तियों में से उत्तर प्रदेश के किस लोक नृत्य की ये बात की जा रही है। यह संतुलन का एक कठिन कार्य है जहां पर्दे में एक महिला नर्तक लड़की पिरामिड मंच पर 108 तेल के लैंप अपने सिर पर रखकर प्रदर्शन करती है। गीत मुख्य रूप से इस क्षेत्र में पैदा हुए भगवान कृष्ण की प्रशंसा और सम्मान के लिए लिखे गए हैं। तो आप बताइएगा ये जो नृत्य है इतना ये किसमें किया जाता है? ये जो नृत्य है वो आपकी चरुकुला नृत्य की बात हो रही है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा, ए नंबर आपका बनेगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन आपका सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है जो सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म है जो सही सुमेलित नहीं है, ये आपसे कह रहा है। तो जल विहार का मेला बुंदेलखंड है, बटेश्वर मेला आपके पश्चिमांचल है, ठीक है ना। पश्चिमांचल मतलब हो गया आपका आगरा, और आगरा जो आपका कहां पर है तो आपके पश्चिम में है, तो पश्चिमांचल आपका सही है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि बलदेव छठ का मेला कहाँ लगता है? चलिए तो ये भैया ये आपके मथुरा वाले एरिया में, तो ये पूर्वांचल नहीं होगा, ये पश्चिमांचल इसका भी आंसर होगा, इसलिए ऑप्शन आपका सी नंबर है, ये आपका सुमेलित नहीं है। शुक्रताल का मेला आपकी मुजफ्फरनगर में लगता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है तेईस नंबर में कि निम्न में से किस अवसर पर सोहर लोकगीत का गायन किया जाता है? तो सोहर लोकगीत हैं और इनका जो आयोजन है वो कब किया जाता है, ये आपसे कह रहा है। तो सोहर कब होते हैं? तो बच्चे के जन्म पर होते हैं। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है और आपसे क्या कह रहा है कि भैया क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस है, दिया गया है दीपावली त्योहार के दौरान बुंदेलखंड के जो आहीर संप्रदाय हैं इनके द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? बताइएगा। दीपावली त्योहार के दौरान बुंदेलखंड के आहीर संप्रदाय द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? यहाँ पर जो आपका आंसर भैया वो राइट आंसर इनमें से क्या बनेगा? तो आपका देखिए ये है आपका पाई डंडा। कौन है यहाँ पर? पाई डंडा, जिसे हम लोग दीवारी नृत्य भी कहते हैं, ठीक है, पाई नृत्य या इसे दीवारी नृत्य भी कहते हैं। और याद रखिएगा गुजरात के डांडिया नृत्य के जैसा ही होता है। अगला क्वेश्चन है पच्चीस है और आपसे कह रहा है नृत्य एवं संगीत की शैली से संबंधित लखनऊ घराना का दूसरा नाम क्या है?
ये जो लखनऊ घराना है, इसका नाम है पूरब घराना, ठीक है? लखनऊ घराना को दूसरा नाम पूरब घराना है। याद रखिए, ये तबला वादन की छह मुख्य शैलियों में से एक आपका है। तो याद रखिए, यहाँ पर आंसर आपका डी हो जाएगा, पूरब घराना भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस है, निम्न में से कौन से सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? यहाँ पर देखिए, सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र में जो नाम आता है, वो आता किसका है? तो आपका क्या हो जाएगा? वीणा हो जाएगा। सही है, गलत है? कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? चलिए, वीणा हो जाएगा, है ना? याद रखिएगा, वैदिक लेखकों के लेखों के मुताबिक यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपका वीणा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, वो कह रहा है कि भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय किस वर्ष बना था? तो दोस्तों याद रखिएगा, यहाँ पर आपका सन 2000 में जो भातखंडे संगीत संस्थान था लखनऊ वाला, इसका यहाँ पर क्या हो गया था, ये डीम्ड विश्वविद्यालय में परिवर्तित हो गया था सन 2000 में। ऑप्शन आपका बी बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया गया चौंतीस कौन कथक कलाकार नहीं है? तो भैया कौन कथक कलाकार नहीं है? चौंतीस नंबर में देखिएगा कौन कथक कलाकार नहीं है। देखिए यहाँ पर बिरजू महाराज हैं, लच्छू महाराज हैं, यहाँ पर सितारा देवी हैं, लेकिन किशन महाराज जो आपके हैं वो तबला वादक हैं। क्या है? आपके तबला वादक है, इसलिए ऑप्शन आपका बी नंबर है यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे कह रहा है कि सर जो आपकी रामलीला है और रासलीला है uttar Pradesh के उदाहरण है। तो जो रामलीला है वो क्या है और रासलीला है वो क्या है, दोनों चीजों में अंतर है। याद रखिए जो रामलीला है तो रामलीला में लोक नाटक है और जो रासलीला है ये लोक नृत्य शैली है। तो रामलीला लोक नाटक है, लोग देखते हैं रामलीला, और रासलीला में नृत्य होता है, लोक नृत्य होता है भगवान श्री कृष्ण के लिए। यहाँ पर आपका आंसर बी आपको लगाना है, नोट कर लीजिए। रामलीला नाटक हो जाएगा, लोक नाटक है, और रासलीला लोक नृत्य शैली है। अगला है क्वेश्चन है सत्ताईस, बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? हालाँकि बिरजू महाराज अब आप हमारे बीच में आप लोगों के नहीं रह गए हैं, इनका निधन हो चुका है। तो याद रखिए आपको ये क्वेश्चन तो हमेशा बनता ही रहता है। बताना है कि वह जो बिरजू महाराज का संबंध है वो किस शास्त्रीय नृत्य से है। यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर आपका बनेगा बी, ये आपके कथक से है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन आपका पैंतीस है कि निम्न से कौन है बुंदेलखंड का लोक नृत्य नहीं है? बुंदेलखंड का जो लोक नृत्य नहीं है इनमें से कौन नहीं है? देखो यहाँ पर ख्याल नृत्य है, बढ़ैया नृत्य, पाई डंडा है, राई है, लेकिन बढ़ैया नृत्य नहीं है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? जो नौटंकी है ये किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आप कहेंगे नौटंकी कानपुर और हाथरस में ज्यादा होती है। तो ये uttar Pradesh में हाथरस और कानपुर में सबसे ज्यादा होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आपसे कह रहा है आगरा घराने के उस्ताद विलायत खां हुसैन जो आपके हैं, इनका संबंध या उपनाम से कई रंगों में बंदिशों की रचना किया है।
क्वेश्चन अट्ठाईस को पढ़िएगा। आगरा घराने के उस्ताद विलायत हुसैन खान ने उपनाम से कई रंगों में बंदिशों की रचना किया है तो किस उपनाम से ये पूछा है? तो भैया ये आपका है प्राण प्रिया उपनाम से, है ना? रागों से दिया है, रंगों नहीं है, रागों दिया है। तो प्राण प्रिय उपनाम से कई रागों में बंदिशों की रचना किया है, ऑप्शन आपका बी बनेगा। अगला क्वेश्चन है उनतीस है, मेरठ में प्रत्येक वर्ष होली के बाद आयोजित किया जाने वाला जो रंग बिरंगा मेला है वो आपका है कौन? तो दोस्तों ये जो रंग बिरंगा मेला है, याद रखिएगा, ये रंग बिरंगा मेला है, नौचंदी मेला है, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक भी आपको माना जाता है। जिस प्रकार से बट आगरा में आपका होता है सुलह कुल, उसी प्रकार से नौचंदी मेला भी ये हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक माना गया है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है सैंतीस, उत्तर प्रदेश के मुख्य लोकगीत कौन है? तो उत्तर प्रदेश के मुख्य लोकगीतों में से याद रखिएगा, जैसे कि आपका दारुण है नहीं है, यहाँ पर आपका बिरहा, चैती और ढोला, है ना? याद रखिए उत्तर प्रदेश के मुख्य लोक नृत्य में बिरहा, चैती और ढोला ये आपके हैं, तो ऑप्शन डी बनेगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य में से कौन से हैं? अड़तीस नंबर में, तो आप कहेंगे सर अड़तीस नंबर में देखिए यहाँ पर बिहू नहीं होगा, चरकुला हो जाएगा, कर्मा हो जाएगा और पांडव हो जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन है आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन दिया गया है और आपसे कह रहा है कि निम्न से कौन सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है? आहला आपसे दिया है महोबा क्षेत्र से, आप कहेंगे ये बात बिल्कुल सही है। बिरहा आपके कन्नौज दिया है, ये पूर्वांचल से है, ये गलत दिया है। रसिया बरसाना से है, कजरी आपकी मिर्जापुर से है, तो ऑप्शन बी गलत हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का कौन सा एक लोकगीत नहीं है? उत्तर प्रदेश का कौन सा एक लोकगीत नहीं है? इकतीस नंबर में आपको बताना है। देखो यहाँ पर आपका बिरहा है, कजरी है, रसिया है, लेकिन ढोला मारू नहीं है, है ना? ये राजस्थान का आपका है, तो इसका ऑप्शन आपका बी बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया उनतालीस, निम्न में से किस तबला वादक का जो जन्म है बनारस के कबीर चौरा में हुआ था? उनतालीस नंबर आपका दिया गया है और यहाँ पर जो ऑप्शन है आप कहेंगे सर यहाँ पर जो कबीर चौरा में हुआ था ये पंडित किशन महाराज का हुआ था। किस तबला वादक का जन्म बनारस के कबीर चौरा में हुआ? तो सही है जवाब, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपके पंडित किशन महाराज, आपका जो आंसर राइट हो जाएगा। हाँ एक और थे पंडित समता प्रसाद, है ना? पंडित समता प्रसाद का भी जन्म यहीं पर हुआ था। आइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में और अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है। प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली चित्रकारी हेतु किस मुगल शासक के सहयोगी थे? बताना है कि चित्रकारी जो प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं, मीर सैयद अली चित्रकारी हेतु किस मुगल शासक के सहयोगी थे? तो दोस्तों ये हुमायूं के सहयोगी थे, सहयोगी दिया है। जब हुमायूं जो था, ये जब निर्वासित दौरान अर्थात जब यहाँ से भारत से गया था तो कहीं ना कहीं वहीं सीखा था, तो ये सहयोगी कौन हो जाएँगे? तो हुमायूं हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। लेकिन अगर ये बोल देता कि भैया उनके दरबार में रहते हैं तो क्वेश्चन का मतलब ही अलग हो जाता। ये सहयोगी और सहयोगी आपको मालूम है, चित्रकारी आपकी हुमायूं के माध्यम से ही भारत में लाई गई थी। अगला क्वेश्चन इकतालीस है, मथुरा कला विश्वविद्यालय किसके काल में शीर्ष पर था?
यहाँ पर इकतालीस में देखिए आपका कुषाण काल में जो आपकी मथुरा कला है वो सबसे शीर्ष पर था, ऑप्शन आपका ये बनेगा। और अगला क्वेश्चन पैंतालीस है, संगीत शिक्षा प्रदान करने हेतु उत्तर प्रदेश में स्थापित प्रथम संगीत महाविद्यालय इनमें से कौन था? यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ये आपका है भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत संग, संगीत महाविद्यालय जो कि आपके लखनऊ में है, ऑप्शन सी बनेगा। उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध बौद्ध दोनों का जो प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है वो आपका है कौन? यहाँ पर देख सकते हैं छियालीस नंबर में और छियालीस की बात करते हैं तो आप कहेंगे सर ये जो कौशाम्बी है, एक कौशाम्बी जैन और बौद्ध धर्म दोनों का ही प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, ऑप्शन आपका ये बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आपका दिया है बयालीस, सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। लोकगीत दिया गया है और आपका अवसर दिया है, गायन का अवसर ये कब गाया जाता है इसके बारे में यहाँ पर आपसे बताया गया है। तो भैया यहाँ पर देखा जाए जो आपके कह सकते हैं चैती, चैती देखा जाए तो मौसमी गीत है, यहाँ पर फोर लगाना है। कजरी जो आपका है ये विवाह विवाह मौसमी आपका गीत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आ, मौसमी गीत, हाँ ठीक है, देखो विवाह लगा दिया है कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन मौसमी गीत है तो यहाँ पर आप कहेंगे सर थ्री हो जाएगा। रसिया की अगर बात करते हैं तो ये ब्रज का है तो आप कहेंगे सर दो हो जाएगा। सोहर जो होता है ये संस्कार गीत होता है और संस्कार गीत होता है तो आप वन हो जाएगा। और चैती तो आपका देखिए मौसमी गीत आपका है ही है। कुछ गड़बड़ तो नहीं हुआ है? चलिए चारों ऑप्शन देख लीजिएगा। चारों ऑप्शन में से विवाह मौसमी गीत है और एक मौसमी गीत दिया गया है है ना, और दोनों में से थोड़ा गड़बड़ी हो सकती है, लेकिन थोड़ा ध्यान दीजिए ऑप्शन को उठाकर। यहाँ पर जो ऑप्शन आपके दो और एक है, पहले दो है फिर एक है, यहाँ पर दो एक दो एक देखो किसी में नहीं है, इसका मतलब है ये दो तो सही थे, इसका मतलब है ये जो ऑप्शन आपका पहला वाला है बिल्कुल राइट आपका है, याद रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिए, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, फिर सिस्टम गड़बड़ हो जाएगा अगर एक दो कर दोगे, ठीक है। इसका मतलब अब आपको नोट कर लेना है, यहाँ पर जो चैती है वो मौसमी गीत है, कजरी विवाह मौसमी गीत है, रसिया ब्रज का है और सोहर आपका संस्कार, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, आपसे कह रहा है सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड से सैंतालीस नंबर में आपसे कह रहा है, अब आपको सैंतालीस नंबर मैच करना है, सैंतालीस नंबर आपको मैच करना है, चारों ऑप्शन आप देख सकते हैं। कह रहा है बिरहा भोजपुरी हो जाएगा, भोजपुर कह सकते हैं। कजरी आपके अवध क्षेत्र हो जाएगा, पंवारा आपका ब्रज क्षेत्र नहीं होगा, पंवारा आपका बुंदेलखंड का है, कहां से है? तो पंवारा जो आपका बनेगा ये बुंदेलखंड में जाएगा, तो पंवारा को लगाइए बुंदेलखंड के साथ, यहाँ पर लाइए बुंदेलखंड के साथ और रसिया को लाइए ब्रज क्षेत्र से। तो देखिए आपका आंसर कौन बन गया, डी नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आपसे कह रहा है कि सर निम्न से कौन युग्म सुमेलित नहीं है, तैतालीस नंबर में कौन सुमेलित नहीं है।
देखो दिया गया बिरजू महाराज कथक हैं, बिस्मिल्लाह खान शहनाई वादक हैं, जाकिर हुसैन आपकी तबला वादक है ना, कौन है? तबला वादक है, ना कि हारमोनिया वादक है। अमजद अली खान आपके सरोद वादक हैं, तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पर ये युग्म सम्मिलित नहीं था। अगला है उत्तर प्रदेश भारतीय शास्त्रीय संगीत का जो बाइबल ग्रंथ कहलाता है वो कौन सा है? चलिए बताना है कि उत्तर भारतीय शास्त्रीय संगीत का बाइबल ग्रंथ कहलाता है। चौवालीस नंबर की बात करते हैं तो दोस्तों ये है आपका नाट्य शास्त्र। कौन है ये जो नाट्य शास्त्र है, बाइबल बुक ये कहलाती है। ऑप्शन नंबर आपका ये राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिए। यह संस्कृत में लिखा, संस्कृत में लिखा गया संगीत और नाटक का सबसे पहला साहित्य है। इसे भरत मुनि ने लिखा था। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक केंद्र कहाँ पर है? उनचास नंबर में, तो ये आपके कहाँ पर है? प्रयागराज में है। और अगला है क्वेश्चन नंबर आपका पचास, सितार जो मिश्रण है वो आपके किसका है? जो सितार है ये मिश्रण है ये किसका बना है? यहाँ पर बताइए जो सितार है ये किसका मिश्रण है, ठीक है ना। इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि इस चैप्टर में लगभग बानवे या नब्बे क्वेश्चन आपके हैं, तो दूसरे पार्ट में भी इस चैप्टर के क्वेश्चन बचेंगे, उसको इसमें से हम सॉल्व करा देंगे, ठीक है ना। वीडियो आप देख सकते हैं, पचास क्वेश्चन, समय कम लगता है क्योंकि एक साथ आपको कई क्वेश्चन रहते हैं, बार बार स्क्रॉल नहीं कर पड़ता, करना पड़ता है, इस वजह से क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाते हैं और आपका टाइम भी बच जाता है और आपका बेहतर रिवीजन भी हो जाता है। हमने कहा है कि आपको डेली जुड़ना है शाम को छह बजे। ये करंट अफेयर की आ, कह सकते हैं यूपीजी की क्लास है और डेली क्लास आपकी होती है, नोटिफिकेशन आए या ना आए, ठीक है। वीडियो कैसा लगे एक बार जरूर कमेंट करिएगा, ठीक है ना, और अपना प्यार सपोर्ट लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। धन्यवाद सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम।